आज सुबह मेरा बिल्कुल भी नाश्ता करने का मन नहीं हो रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना एनर्जी ड्रिंक बनाया जाए। तो मैंने यहाँ पे फटाफट से क्या किया कि चने का घर में सत्तू रखा हुआ था, तो यहाँ पे एक कप लगभग मैंने चने का सत्तू ले लिया है। ये जो ड्रिंक है ना काफ़ी एनर्जी भरा होता है, मतलब अगर सुबह आपको नाश्ता करने का मन ना हो, एक गिलास अगर आपने इसे पी लिया ना तो आपको बहुत तरोताज़ा महसूस होगा। अब आप यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे आधा चम्मच काला नमक डाला है क्योंकि मैं इसमें अभी सादा नमक का भी इस्तेमाल करूँगी। एक चौथाई चम्मच सादा नमक। नमक इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। जीरा पाउडर का इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन जीरा आपका भुना हुआ होना चाहिए। तो जीरा को भुन के आप इसे पीस लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे आप जीरा पाउडर का इस्तेमाल कीजिएगा। एक चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा पाउडर डाला है और चाहे तो इसमें आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे हेल्दी तरीके से बना रही हूँ इसलिए मैं इसमें हरी मिर्ची ऐड करूँगी। मिर्ची इसमें आप अपने तीखे के अनुसार डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे दो मिर्ची काट के डाल रही हूँ। अच्छा, चाहे तो आप इसमें ना थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है वो भी इसमें। तो सभी चीज़ों को यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमें चाहिए होगा पानी। मैं ये सत्तू का शरबत दो लोगों के लिए बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास पानी डाला है। सत्तू भी हमने डाला है तो पूरा दो गिलास इतने में शरबत आसानी से बन जाएगा। अब हमें इसे मथना है, मतलब रही होता है ना, उससे हमें मथना होता है। तो मेरे पास रही नहीं था तो मैंने विस्क से ही इसे अच्छे से मह दिया है। गांव में जब हम जाते हैं ना तो ठेले पे जब वो लोग सत्तू का शरबत देते हैं तो इसे स्पेशली रही से ही मथते हैं। और यहाँ पे मैंने नॉर्मल पानी डाला है क्योंकि अभी का मौसम नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं है। अगर इस शरबत को आप गर्मी में बना रहे हैं तो आप यहाँ पे हल्के ठंडे पानी का इस्तेमाल कीजिएगा। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। एक नींबू को यहाँ पे मैंने निचोड़ के डाला है। नींबू का रस डालने के बाद एक बार मैंने इसे मिक्स कर लिया है और ये हमारा सत्तू का शरबत बनके तैयार हो गया है। तो मैं फटाफट से इसे सर्व कर लेती हूँ कांच के गिलास में। अच्छा, एक बात और, कई लोग सत्तू थोड़ा सा पतला पीते हैं, कई लोग थोड़ा सा गाढ़ा पीते हैं, तो पानी आप अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें ऐड कीजिएगा। और ये जो बिहारी सत्तू का शरबत है ना, सच में बहुत लाजवाब बनके तैयार हुआ है। इसका पता तभी लगेगा जब आप इसे खुद बना के ट्राई करेंगे। तो मैं तो इसका आनंद उठा रही हूँ। रेसिपी अगर पसंद आए तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।